Season 5 की शुरुआत में हम देखते हैं कि चिन्यू और मिसली मिलकर पार्टनरशिप में अपने डेजर्ट का नया वेंचर शुरू करते हैं। चिन्यू भी अपने नए इन्वेंट किए हुए डेजर्ट को यी को ही डेडिकेट करता है, जिसे देख उसे ऐसा लगता है कि वो ये सब कुछ उसकी कॉन्क्यूबाइन रॉन्ग के लिए कर रहा है, ना कि उसके लिए। तो यी नाराज होकर वहाँ से चली जाती है। चिन्यू भी जब उसके पीछे जाता है तो शीचुआन जिसे पहले से ही उस पर थोड़ा शक था तो वो जानबूझकर ग्लास को नीचे फेंक देता है, जिससे चिन्यू को चोट लगती है। मगर तभी यी वहाँ आकर सब कुछ संभाल लेती है और किसी को शक भी नहीं होता। उसने पास्ट के इंसिडेंट को ध्यान में रखते हुए पहले ही सभी छोटी बड़ी चोटों के हिसाब से उसके लिए फेक ब्लड प्रिपेयर करके रखा था। चिन्यू के रियल वर्ल्ड के अपीयरेंस की वजह से अब उसका असर यी पर भी पड़ने लगा था, तो वो उसे अपने बैग पर कैरी करता है। जिसके बाद हम सुबह देखते हैं कि वो सभी मिलकर यी के नॉवेल के नेक्स्ट चैप्टर को डिस्कस करते हैं कि आगे स्टोरी में क्या होगा। आखिर कॉन्क्यूबाइन रॉन्ग एम्परर को पहचान क्यों नहीं पा रही। यी भी इसे लेकर कंफ्यूज थी और वो इसीलिए अपने कॉन्क्यूबाइन रॉन्ग वाले गेटअप में आकर इसी सब के बारे में सोच रही थी, जिसे ली जिदो भी देखकर उसके सामने नील डाउन होता है। चिन्यू भी उसे ऐसे देखकर खुश था कि उसकी रॉन्ग फाइनली वापस आ गई। वो उसे हर एक बात याद दिलाने लगता है, मगर तभी ये बेहोश हो जाती है। जब उसकी आंख खुलती है तो बुक ऑफिसर उसके सामने होता है। वो उससे पूछती है कि क्या मैं सच में कॉन्क्यूबाइन रॉन्ग हूँ, मगर बुक ऑफिसर उसे इस बारे में सोचने से मना कर अपने मिशन पर फोकस करने के लिए कहता है, क्योंकि जितना ज्यादा तुम उसके साथ समय बिताओगे उतना ही ज्यादा तुम्हें तकलीफ होगी। तभी चिन्यू भी उसके लिए सूप लेकर आता है जो उसे कॉन्क्यूबाइन रॉन्ग कह रहा था। तो ये उस पर गुस्सा कर उसे वहाँ से जाने के लिए कहती हैं। सुबह देखते हैं कि ये का मूड अभी भी खराब ही था, तो ली जिदो मिस डिंग को कॉल कर इस बारे में पूछता है, जिस पर वो उसे बताती है कि उसकी आंट आ रही है। लेकिन ली जिदो कुछ समझ नहीं पाता कि इसका उसकी आंट से क्या कनेक्शन है, मगर चिन्यू सब समझ जाता है और वो उसके लिए उसकी जरूरत की सभी चीजों को ली जिदो के हाथों उसे भिजवाता है। जिसके बाद ये भी उसे अपने साथ बात करने के लिए बाहर ले जाती है, जो उसे बताती है कि वो उसकी कॉन्क्यूबाइन रॉन्ग नहीं है, वो अपना समय उस पर बर्बाद ना करे क्योंकि वो Yan Yiyi है। ये कहकर वो वहाँ से चली जाती है। मगर चिन्यू को अभी भी लगता है कि यी ही उसकी रॉन्ग है। सुबह देखते हैं कि यी को एक मेल आता है मैफी कंपनी के वेंचर के बारे में, जिसके थीम थी Time Travel, और जिस कंपनी की नॉवेल सबसे बेस्ट होगी वही कंपनी ये बेट जीत जाएगी और उसी कंपनी में मैफी अपनी अगली इन्वेस्टमेंट भी करेगी, क्योंकि यी का स्टूडियो भी अभी अभी जस्ट स्टार्ट हुआ है, जिसके लिए उन्हें फंडिंग की जरूरत थी, इसीलिए वो भी इस कंपटीशन को जीतने का कहते हैं, क्योंकि उनके पास तो already time travel based novel है, बस उन्हें इसके अगले चैप्टर्स को कंप्लीट करना होगा। ये भी रात भर बैठकर अपनी नॉवेल कंप्लीट करती है।
लेकिन तभी यी के जाते ही लिटिल सिक्स उसके कंप्यूटर से सारा डेटा कॉपी कर लेता है, जिसे ऐसा करते हुए चिन्यू भी उसे पकड़ लेता है। तभी यी भी वहां आती है, लेकिन चिन्यू उसे कुछ भी नहीं बताता और वो लिटिल सिक्स को बात करने के लिए वहां से बाहर ले जाता है, जहां जाकर लिटिल सिक्स उसे अपनी मजबूरी बताता है कि वो यी को बिट्रे करना नहीं चाहता, बट क्योंकि उसे पैसों की जरूरत है इसीलिए वांग डाली के कहने पर ही उसने ये सब किया। तभी चिन्यू को ली जिदो की कॉल आती है, जो उसे बताता है कि उसने लिटिल सिक्स की मां का इलाज करवाया और सभी हॉस्पिटल बिल्स को भी पेड कर दिया, जिसे सुन लिटिल सिक्स भी गिल्टी फील करता है। मगर चिन्यू उसे यी से लॉयल रहने के लिए कहता है और साथ ही में वो उसे ये भी कहता है कि वो इस बारे में यी को कुछ भी ना बताए। ये कहकर वो वहाँ से चला जाता है। सुबह वो सभी अपना अपना प्रेजेंटेशन देने कंपनी आते हैं। लिटिल सिक्स भी सब कुछ चिन्यू के कहे अनुसार ही करता है। तभी डाली भी वहाँ आकर यी को वार्न करती है और उसे बताती है कि उसके ही लोगों में एक बिट्रेयर छुपा है, लेकिन उन्हें कुछ समझ नहीं आता कि आखिर वो क्या कह रही है। मगर ये ये बताते हैं कि वो ये सब कुछ हमें कंफ्यूज करने के लिए कह रही है। जिसके बाद उनके प्रेजेंटेशन की बारी आती है और ये ये कुछ कहे उससे पहले ही वो लोग उन्हें बताते हैं कि हमने ऑलरेडी जिंगियान कंपनी के साथ आगे काम करने का डिसाइड किया है, क्योंकि उनका स्टूडियो जस्ट अभी अभी स्टार्ट हुआ है और ये ये इससे पहले जिंगियान में ही काम करती थी, इसीलिए आगे चलकर उन्हें फ्यूचर में कॉपीराइट्स के इशू आ सकते हैं। लेकिन ये उन्हें बताते हैं कि ऐसा कोई भी इशू नहीं आएगा क्योंकि नॉवेल के कॉपीराइट्स के इशू वो होल्ड करती है। साथ ही में वो उन्हें अपने नॉवेल के कोर कंसेप्ट को भी समझाती है, जिससे सभी को उसकी कहानी पसंद आती है और फाइनली उनकी कंपनी ये बिड जीत जाती है, जिसके बाद सभी इसे सेलिब्रेट करते हैं। इसी बीच लिटिल सिक्स भी अपनी गलती कन्फेस करता है और साथ ही में उन्हें बताता है कि कैसे चिन्यू ने उसकी हेल्प की। ये भी उसका शुक्रिया करती है। तभी मिस ली भी वहाँ उसे कॉन्ग्रेचुलेट करने आती है, जो उनके लिए गिफ्ट्स भी लाई थी, लेकिन ये उसे देख खुश नहीं थी और वो जब उन दोनों को किचन में ऐसे हक करते हुए देखती है तो उसे अच्छा नहीं लगता। जिसके बाद हम मिसली और ये को आपस में बातें करते हुए देखते हैं, जहां मिसली उसे बताती है कि उसने चिन्यू से अपनी फीलिंग्स कन्फेस की, लेकिन चिन्यू ने उसे रिजेक्ट कर दिया क्योंकि वो ये को पसंद करता है, वो उससे बेहद प्यार करता है। इसीलिए मिस ली ने इस रिजेक्शन को एक्सेप्ट करते हुए उसे एक फ्रेंडली हग की और वो यी को भी उस पर्सन को चेरिश करने के लिए कहती है जो उससे बेहद प्यार करता है। यी को भी चिन्यू को लेकर उसकी फीलिंग्स रियलाइज होती है और दोनों भी यहाँ किस कर लेते हैं। मिसेस ची भी यहाँ अपने बेटे पर गुस्सा होती है क्योंकि उसने बिना उन्हें बताए यी के नॉवेल के कॉपीराइट्स उसे ट्रांसफर कर दिए। मगर शी चुआन यहाँ अपनी माँ को समझाता है कि वो ये सब बंद कर दे, वैसे भी ये यी की अपनी नॉवल है, इसलिए उसके लिखे नॉवल के राइट्स मैंने उसे ट्रांसफर कर दिए। लेकिन उसकी माँ मानती नहीं, जिस वजह से दोनों माँ बेटे में बहस हो जाती है और शी चुआन भी कंपनी छोड़कर चला जाता है क्योंकि वो अपने बलबूते पर कुछ करना चाहता था जो कि वो अपनी माँ के कंट्रोल में रहकर नहीं कर सकता।
इधर चिनियो को मिसली की कॉल आती है जो उसे मिलने बुलाती है, जिस पर चिनियो तो हेजिटेट कर रहा था, मगर यी उसे जाने के लिए कहती है। तो चिनियो भी मान जाता है, मगर यी उसे डांट लगाती है इतना बन ठन कर जाने के लिए। तभी यी को भी एक कॉल आता है। चिनियो और मिसली दोनों भी अपने बिजनेस के बारे में बातें कर रहे थे। तभी मिसली को शिचुआन का कॉल आता है जो उसे वही बुला लेती है, तो वो भी एकदम से वही आ जाता है, जो उसे बताता है कि मेरी मॉम चाहती है कि हम दोनों की शादी हो जाए, क्योंकि दोनों बचपन से ही साथ में पले बड़े हैं और दोनों का फैमिली स्टेटस भी ऑलमोस्ट सेम ही है, इसीलिए उनकी फैमिलीज उन पर शादी के लिए प्रेशर बना रही है, मगर दोनों को भी एक दूसरे के लिए कोई फीलिंग्स नहीं, वो बस अच्छे दोस्त हैं। यहाँ मिसेस ची भी यी को मिलने बुलाती है जो उससे उसकी कीमत पूछती है एंड यी वाज लाइक ये कौन से स्टोरी का प्लॉट चल रहा है। मिसेस ची जानती है कि उनका बेटा यी को पसंद करता है और यी ही वो वजह है जिसकी वजह से वो बगावत पर उतर आया है। यी वहाँ से निकलकर शीचुआन को कॉल लगाती है, जिसके बाद वो भी सीधा उसी रेस्टोरेंट पहुंच जाते हैं। शीचुआन अपने मॉम के बिहाफ पर यी से माफी मांगता है, यी भी उसे हिम्मत देती है। अगले दिन उन्हें पता चलता है कि मैफी कंपनी ने उनके स्टूडियो में इन्वेस्ट किया है। सभी इससे काफी खुश थे। तभी शीचुआन भी वहाँ यी के स्टूडियो में अपने लिए जॉब इंटरव्यू देने आता है, क्योंकि वो भी अपने आप को प्रूव करना चाहता था, जिसको वहाँ देख वो लोग कुछ समझ नहीं पाते कि आखिर उससे क्या कहे, इसीलिए वो उसका इंटरव्यू लेकर उसे बाद में इसका जवाब देंगे ये कहकर वहाँ से भेज देते हैं, क्योंकि वो अभी भी इसी हेजिटेशन में थे कि वो उनकी राइवल कंपनी जिंगियान से है जिनसे उनकी कुछ खास बनती नहीं। ऊपर से मिसेस ची भी इतने आसानी से अपने बेटे पर गिव अप नहीं करेगी, लेकिन तभी चिनी उन्हें समझाता है कि सिर्फ इसी वजह से हम इतने अच्छे टैलेंट को ऐसे वेस्ट नहीं कर सकते, हमारे कंपनी को ऐसे टैलेंट्स की जरूरत है। जिसके बाद ये भी फाइनली शिचुआन को हायर करने के लिए मान जाती है। हम मिस डिंग को देखते हैं जिसके शोर की वजह से आंख खुल जाती है, क्योंकि आज उसके नेबर में कोई रहने आया था जो कि शिचुआन था, जिसे देख वो काफी खुश हो जाती है। अब इससे पहले शिचुआन उससे कुछ बात करता वो पहले ही डोर बंद कर देते हैं और फटाक से रेडी होकर बाहर आते हैं, जिसके बाद वो दोबारा डोर बंद कर देते हैं, क्योंकि उसके क्रश ने आज उसे बिना मेकअप के जो देख लिया था, इसीलिए वो उस पर अपना अच्छा इंप्रेशन जमाने के लिए यी को कॉल करके बुलाती है और कई तरह के ड्रेसेस भी ट्राई करती है जिसमें वो अच्छी लगे। यी भी इसमें उसकी हेल्प करती है। अब शाओ शाओ तो शिचुआन के बारे में और भी जानने के लिए उसे अपने यहाँ खाने पर इनवाइट करने के लिए यी को मनाते हैं। वो जब शिचुआन से बात करने आती है तो शाओ शाओ वहाँ से गायब ही हो जाती है। अब यी को भी समझ नहीं आ रहा था कि आखिर वो उससे क्या कहे। तभी शाओ शाओ भी बाहर आती है जो उसे अंदर खाने पे इनवाइट करती है, क्योंकि मिस डिंग एक फूड ब्लॉगर है जो हमेशा नई नई डिशेस बनाती रहती है, इसीलिए वो आज उसे शिचुआन को टेस्ट करने के लिए देती है जो उसे भी काफी पसंद आती है। मगर तभी शिचुआन अचानक से बेहोश हो जाता है। यी को भी याद आता है कि उसे मशरूम से एलर्जी है जिस बारे में शाओ शाओ को नहीं पता, इसीलिए वो उसे मेडिसिन देते हैं। मिस डिंग तो उसे सॉरी करने लगती है, जिस चक्कर में उसे एक और गलती हो जाती है। इधर मिसेज ची ये जानकर और भी गुस्सा हो जाती है कि अब उनका बेटा भी यी के ही स्टूडियो में काम करता है। चिन्यू ने यहाँ यी के लिए एक सरप्राइज प्लान किया था, जहाँ वो आज यी को उसके आज तक के सभी बर्थडे के लिए जो उसने मिस कर दिए उन सभी के लिए उसे एक एक गिफ्ट देता है। साथ ही में वो उसे प्रपोज भी करता है। अब जैसे ही दोनों किस करने वाले होते हैं, ली जिदो म्यूजिक बजा नहीं पाता तो चिन्यू उसे गुस्से से देखने लगता है, जिस पर वो उसे सॉरी करते हुए कहता है कि उसने म्यूजिक का फुल सब्सक्रिप्शन नहीं लिया। तो सभी उसकी ये बात सुनकर हंसने लगते हैं। ये भी अपने सभी रोजेस को आपस के लोगों में बांटती है, क्योंकि प्यार बांटने से ही बढ़ता है।